नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। मैंने पिछले वीडियो में आंसर राइटिंग की कुछ टेक्निक टेक्निक्स बताई थी और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जो GS Paper 1 का सेक्शन 1 है, जिसको सिलेबस में लिखा गया modern history of India and Indian culture. तो ये एक ऐसा ऐसा सेक्शन है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है और इसमें ऐसा ट्रेंड देखा गया है कि कुछ सेट्स ऑफ क्वेश्चन जो कि हर साल हर, हर साल रिपीट होते हैं, तो उसी को आप कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा हो तो अच्छा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं कि इसमें कैसे क्या-क्या करना है। हम इसमें पी वाई क्यूज़ का एनालिसिस भी करेंगे और कुछ स्ट्रेटजी भी बताएंगे आपको कि इसमें कौन क्या कैसे चीज़ें फॉलो करनी है। ये सबको पता है, ये सब देख लीजिएगा आप लोग। इनफैक्ट आप सबको तो पता होगा ही कि सेक्शन ए में 3 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होते हैं, है ना, आउट ऑफ कभी 5 होता है कभी 6 होता है, मतलब काफ़ी आपके पास चॉइसेस होती हैं और वही एक तरह के क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं। इसमें जैसे कि सबसे पहली बात आती है कि कौन सा सोर्स फॉलो करना है, तो स्पेक्ट्रम में दो ही सोर्स इनफैक्ट मिलता है इसे दो, एक तो 1857 रिवोल्ट का कुछ मिल जाएगा इसमें, और एक जो ट्राइबल मूवमेंट जो इंडिया में हुए हैं उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। बाकी स्पेक्ट्रम ज़्यादा कुछ हेल्प नहीं, इनफैक्ट कोई भी बुक ज़्यादा किसी हेल्प की नहीं है। और एक बिहार का कोई बुक जिसमें थोड़ा बहुत बिहार की हिस्ट्री दी हुई है, बाकी तो इस मेरे हिसाब से इसमें आप जितना ज़्यादा इंटरनेट पर रिलाई करेंगे ना उतना आपको फ़ायदा होगा, है ना। तो बहुत ज़्यादा इसमें इंटरनेट का यूज़ करना है, किसी एक सोर्स को फॉलो मत कीजिए, आपका आंसर मोनोटोनस बन जाता है, काइंड ऑफ बोरिंग भी। तो वो फिर आपके पास कुछ अपर हैंड नहीं रहता कि आपका आंसर कुछ अलग स्टैंड आउट कर रहा है। और मैं बार बार बोलता हूँ कि आपका आंसर लिखने का सिंगल मोटिव है कि आपका आंसर स्टैंड आउट करना चाहिए। तो बुक ज़्यादा फॉलो मत कीजिएगा, हम्म, कुछ कुछ जो मिल जाए उतना काफ़ी। अदरवाइज इंटरनेट पे, इंटरनेट को काफ़ी अच्छे से, जैसा मैंने पिछले वीडियो में ही बताया था कि इंटरनेट का काफ़ी अच्छे से यूज़ कीजिएगा। ये तो बिल्कुल मत कीजिएगा, बिल्कुल नहीं, बच्चे ये करते हैं। एक मिनट, ये बिल्कुल मत कीजिएगा। मार्केट में बहुत सारे क्वेश्चन बैंक अवेलेबल हैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिए हुए हैं उसमें, और साथ में आंसर भी दिए हुए हैं। मैंने कुछ बुक्स देखे हैं और उनके आंसर बिल्कुल भी बिल्कुल भी सेटिस्फैक्ट्री नहीं है, तो प्लीज़ ये मत कीजिए। क्वेश्चन बस पी वाई क्यू मिल जाए ना उतना काफ़ी है, क्वेश्चन बैंक से आंसर कॉपी मत कीजिएगा।
इसका अप्रोच क्या होना चाहिए कि बस जो भी आप बस टॉपिक कंप्लीट देखिए, इसमें ऑलरेडी आपको पता है कि वही 10 से 15 टॉपिक्स पिछले 20 साल से पूछ रहा है, है ना। और इसमें भी वैसे टॉपिक्स पूछने के चांसेस कम ही होते हैं जो जैसे कि लास्ट एग्जाम में पूछ चुका हो, तो ऑटोमेटिकली नंबर ऑफ टॉपिक्स कम हो जाते हैं। तो इफेक्टिवली आपको किसी किसी एक एग्जाम के, जैसे कि सिक्सटी सेवन्थ के लिए ही आप इफेक्टिवली 10 टॉपिक ही प्रिपेयर करने होंगे। तो इतना कम है तो उसको काफ़ी अच्छे से करिए। कोई भी टॉपिक कर रहे हैं उसके सारे उसके सारे डायमेंशंस को कवर कीजिए जो भी हो सके, चाहे वो मौर्य आर्ट कर, कर रहे हों या फिर पटना कलम पेंटिंग कर रहे हों, उसमें जितने सब हेडिंग्स या फिर सब टॉपिक्स को फॉलो करेंगे ना, मतलब उसमें जितने सब टॉपिक्स को कवर करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक ना। तो ये आपको ध्यान देना है। अब आगे बढ़ते हैं, जैसे इसमें कौन-कौन से सेक्शंस हैं ना, लिस्ट ऑफ सेक्शन की बात करते हैं। जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उसमें उसको मैंने ब्रॉडली 5 सेक्शंस में डिवाइड कर दिया है। Art and culture का सेक्शन आता है जिसमें पाल आर्ट, पटना कलम पेंटिंग और मौर्य पेंटिंग आता है, सॉरी मौर्य आर्ट आता है, है ना। तो ये, ये तो सर्टेन है कि इनमें से एक क्वेश्चन होता ही है। फिर ट्राइबल रिवोल्ट में मुंडा एंड संथाल, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि इनमें से क्वेश्चन नहीं होता, लेकिन अम-, अमूमन हर साल एक क्वेश्चन होता ही है। फ्रीडम मूवमेंट में भी जैसे काफ़ी सारे टॉपिक आते हैं जो हम आगे आपको करेंगे डिस्कस, जैसे पहले पिछ-, इससे पिछले साल कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। पर्सनालिटी में भी अब चूँकि पिछले 2 साल में ऐसा ट्रेंड देखा गया है कि काफ़ी डिफरेंट पर्सनालिटी से लोग क्वेश्चन पूछने लगे हैं, तो वो भी आगे देखेंगे। और एक और टॉपिक है वेस्टर्न एजुकेशन बिहार और बाकी मिसलेनियस की कुछ कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछ देते हैं जो कभी अपीयर नहीं होते हैं, लेकिन उससे डरने की ज़रूरत नहीं है। आपको पता है कि अंत में 3 क्वेश्चन करने आउट ऑफ 6 या आउट ऑफ 5 जो भी है ना। चलिए हम सबसे पहले इसमें Art and Culture देखते हैं, इसमें क्वेश्चंस का ट्रेंड देखते हैं कैसे क्या-क्या पूछा गया था। आप देख रहे हैं कि ये मैंने डेटा लिया है पिछले 17 BPSC का, है ना, 39 से लेके 66 तक, ये 17 BPSC एग्जाम्स का डेटा है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे कोई भी ऐसा ईयर नहीं है जिसमें एक भी क्वेश्चन ना पूछा गया हो। मतलब कोई ना कोई इन, इन टॉपिक में, इन टॉपिक्स में से कोई ना कोई एक सिंगल टॉपिक अपीयर होता ही है। जैसे अगर रिसेंट ट्रेंड देखें तो सिक्सटी सिक्स्थ में देख रहे हैं कि पटना कलम था, सिक्सटी फिफ्थ में पॉल आर्ट था, सिक्सटी फोर्थ में मौर्य आर्ट था, फिर सिक्सटी थर्ड में पटना कलम पेंटिंग था। ऐसे अब फिर से सिक्स साठ बासठ में मौर्य आर्ट था, छप्पन में पटना कलम, तिरपन पचपन Maurya art, forty eight fifty two Patna कलम। तो अब देख रहे हैं कि कैसे कुछ साल तक पटना कलम पेंटिंग और Pal art, sorry Maurya art repeat हो, फिर एक काफ़ी साल के बाद सिक्सटी फिफ्थ में पाल आर्ट पूछा। तो अगर आप इस ट्रेंड को एनालिसिस करेंगे आपके सामने स्क्रीन पे, आप अपना पॉज करके देख भी लीजिएगा। तो इस ट्रेंड एनालिसिस के हिसाब से इस साल ऑलमोस्ट कंफर्म है कि क्वेश्चन मौर्य आर्ट ही होगा। मतलब I am telling you ninety nine percent certain certain है कि यही क्वेश्चन होगा। तो इस टॉपिक को बहुत अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा, जितना ज़्यादा हो सके इस टॉपिक को अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा। देखिए हर साल इससे क्वेश्चन आए हैं और इन तीनों से किसी एक टॉपिक क्वेश्चन आना ही आना है। पटना कलम पाँच बार पूछा गया, मौर्य आर्ट सात बार और पाल आर्ट चार बार। लेकिन इधर रिसेंट टाइम में ज़्यादा पूछा गया है पटना कलम मौर्य आर्ट, बस अगर सिक्सटी फिफ्थ को एक कुछ छोड़ दिया जाए तो। तो मौर्य आर्ट काफ़ी अच्छे से कर लीजिएगा, उसके उसके बाद सेकेंड में पाल आर्ट कीजिएगा। और पटना कलम पेंटिंग अंत में टाइम है तो कर लीजिएगा, कम ही चांस है कि इस पर फिर से, क्योंकि जो आप ट्रेन देख रहे हैं देखिए इसमें कोई भी क्वेश्चन, कोई भी टॉपिक लगातार दो साल रिपीट कभी नहीं हुआ है ना, तो बहुत कम चांस है कि पटना कलम पेंटिंग आएगा। और चूँकि दो साल से मौर्य आर्ट नहीं आया है तो बहुत ज़्यादा चांस है कि मौर्य आर्ट आएगा। तो इसमें अच्छे से काफ़ी कीजिए, जितने भी जितने भी वो मैं एक अलग नोट्स बताऊँ बनाऊँगा, उसका वीडियो बनाऊँगा मौर्य आर्ट का। लेकिन आप भी जितने ज़्यादा सोर्सेस हो सकें, किसी एक सिंगल सोर्स पर रिलाई मत कीजिए। जितनी भी आपके पास बुक्स है, मतलब बस आपको चार पाँच पेज का काफ़ी अच्छा नोट्स बना लेना है, जितना उसमें कुछ इंफॉर्मेशन जितनी डालनी है डाल सकें। और एक बात का ध्यान देना है, रिलेवेंस पक्का डालिएगा किसी भी टॉपिक का, है ना। रिलेवेंस ये यही आपके आंसर को अलग बनाएगा बाकी आंसर से कि अभी प्रेजेंट टाइम में, या फिर रिलेवेंस या फिर प्रेजेंट डेवलपमेंट जो बोलते हैं, ये चीज़ पक्का कीजिएगा। मौर्य आर्ट अपने आप में बहुत ज़्यादा ऐसा टॉपिक, खासकर बिहार में आजकल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है। अभी पटना या फिर पटना के आसपास के इलाकों में हर जगह एक्सकवेशन सब चलते ही रहता है। तो अगर आप गूगल में सर्च करें तो रिसेंट डेवलपमेंट्स को बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे, तो वो अच्छे से कर लीजिएगा, इसको बहुत अच्छे से कीजिए। ट्रेन बाकी आप वीडियो पॉज करके देख लीजिएगा। ये वही बात है जो मैंने बोली, ऐसे ऐसे देख लीजिए। हाँ, बस थर्टी नाइन्थ BPSC में एक क्वेश्चन आया था जो बहुत पहले है, इसको उतना मतलब उतना पहले का तो हम लोग को करना भी नहीं है, लेकिन फिर भी जो कि मैंने थर्टी नाइन से एनालिसिस करना शुरू किया था तो उसको मैंने डाल दिया। ये एकमात्र ऐसा ईयर था कि क्वेश्चन आया था कि write and write an essay on art and paintings of Bihar, है ना। तो I think thirty nine B P S C nineties में हुआ होगा, है ना, अर्ली इनफैक्ट अर्ली नाइन्टीज़ में। तो कम ही चांस है कि ये क्वेश्चन आएगा। जैसे कि इसके सिलेबस में तो मधुबनी पेंटिंग भी है या फिर मंजूसा आर्ट भी है या मतलब मंजूसा पेंटिंग, लेकिन वो सब पॉइंट वन परसेंट चांस है, चांस है कि आएगा, उससे उतना ध्यान मत दीजिए, टाइम वेस्ट मत कीजिए। आगे बढ़ते हैं, tribal revolt and Dalit movement, है ना।
इसमें मेनली मतलब ये तो ये इसने मैंने ऐड कर दिया दलित मूवमेंट की। सिक्सटी फिफ्थ में बस एक क्वेश्चन आया था कि write an essay on Dalit movement in Bihar. उसके पहले आप देख रहे हैं कि या तो संथाल या मुंडा, संथाल या मुंडा, और सिक्सटी सिक्स में ऐसा था कि संथाल मुंडा दोनों आया था। तो माइट भी इस बार तो दोनों नहीं देंगे, लगता है दोनों साथ दोनों नहीं देंगे, लेकिन ऐसा चांस है कि कोई एक क्वेश्चन दोनों में से दे देंगे। तो मेरे हिसाब से दोनों कर लेंगे ना तो चांस है कि दोनों दोनों में से एक अपीयर हो जाएगा फिर से। तो आपका एक क्वेश्चन तो मौर्य आर्ट ऑलरेडी हो गया, आपको करने हैं तीन क्वेश्चन। ये टॉपिक आपको इसलिए अच्छे से करना और ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसलिए बन जाता है ना कि ये बहुत ज़्यादा लिमिटेड सिलेबस है, तो इसमें अच्छा करने वाले बहुत ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं। तो आपका इसमें नोट्स और आपका आंसर बिल्कुल टॉप नॉच का होना चाहिए, क्योंकि बहुत लिमिटेड पढ़ना है, बहुत कम टॉपिक्स पढ़ने होते हैं और बच्चे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से प्रिपेयर करते हैं इस टॉपिक को। आपको लग रहा हो कि आपका नोट्स बेस्ट है, लेकिन मतलब लिटरली लोग और अच्छी सी बातें सर्च करके अपने आंसर में डालते हैं, उसको एनरिच करते हैं, तो वो भी आप कीजिएगा। तो एक तो अब मौर्य आर्ट हो गया है, और सेकेंड इन दोनों को फिर से पढ़ लीजिए ज़्यादा। और इसमें बिहार के डायमेंशंस भी काफ़ी, जो उस समय जो चूँकि झारखंड बन गया है, उसके डायमेंशंस भी काफ़ी कवर कीजिएगा। कवर क्या क्या करेंगे वो तो मतलब सारा उसी का दिया हुआ होगा ही, तो काफ़ी अच्छे से कवर कीजिएगा Santhal revolt and Munda revolt. And I think कि इस बार एक तो आ जाएगा। इसमें एक बात इंपॉर्टेंट ध्यान लेने लायक ये कि जो एक सिक्सटी फोर्थ BPSC एक ऐसा था, जैसे कि सिक्सटी फिफ्थ तो एक मतलब ऐसा था कि इसमें दलित मूवमेंट इन बिहार आया था। I don't think कि ये लोग दोबारा ऐसा कुछ पूछेंगे। तो इस क्वेश्चन को ऐसा नहीं है कि इसके लिए बहुत सर्च करने लगे, ऐसे वेग ऐसे वेग क्वेश्चंस को अटेम्प्ट नहीं करना है जिसके बारे में आपके पास बहुत कम इन्फॉर्मेशन हो। ऐसा मतलब आ, मुझे नहीं लगता कि बिहार में दलित मूवमेंट इन बिहार पे बहुत कुछ बहुत ज़्यादा मटेरियल आपको काफ़ी ईजिली मिल जाएगा, अनलेस अनटिल आपने बहुत ज़्यादा मेहनत ना, मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत ना करेंगे उसमें। तो इसको मत कीजिएगा। ये था कि सिक्सटी फिफ्थ ने पूछा था, वो भी एक शॉर्ट नोट था, तो दोबारा नहीं पूछेंगे। तो ऐसे टॉपिक से घबराना नहीं है, क्योंकि सिक्सटी फिफ्थ सिक्सटी फिफ्थ में ऐसा हुआ था ना कि ना ही संथाल था ना ही मुंडा था, तो उसके बदले इन लोगों ने डेट मूवमेंट डाल दिया था और सिक्सटी सिक्स में दोनों दे दिया। ठीक है, सिक्सटी सेवन में हिसाब से कोई एक तो होना चाहिए इसमें। हाँ, एक बात ध्यान देने, लेकिन ध्यान देने लायक ये है कि sixty sixty fourth sixty fourth में एक क्वेश्चन था कि tribal revolt in the nineteen century, मतलब ये कोई संथाल या मुंडा नहीं था, मतलब नाइनटीन सेंचुरी में इंडिया में जितने भी ट्राइबल रिवोल्ट्स हैं उसके बारे में लिखना था। तो उसी के लिए मैंने आपको स्पेक्ट्रम बुक बोला था कि उसमें जो चैप्टर है ट्राइबल रिवोल्ट्स का, या फिर बिहार का भी जो बुक होता है ना उसमें एक होता है चैप्टर जिसमें बहुत सारे ट्राइबल ट्राइबल रिवोल्ट्स के बारे में लिखा होता है। तो अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो ऐसा नहीं कि आपको सबके मतलब संथाल और मुंडा तो आपको काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स में करना ही है, लेकिन उसके अलावा बाकी जो भी है ट्राइबल हो हो गया या फिर चेरो हो गया या फिर आ, मतलब जो भी आ, क्या बोलते हैं भूमजी रिवोल्ट ये सब हो गया, या उधर गुजरात में भील रिवोल्ट हो गया, और झारखंड में ही और बहुत ज़्यादा रिवोल्ट हैं, मैं अभी नाम याद नहीं कर पा रहा हूँ। तो उन सब का भी ऐसा नहीं कि उस कि उन सब के बारे में भी उतनी इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करने लग जाएगा जितना इस इसके बारे में, उसके उन सब रिवोल्ट्स के बारे में मेरे हिसाब से पाँच से आठ लाइन का नोट्स होना चाहिए, काफ़ी है। तो बस इतना कीजिएगा, उससे ज़्यादा एफर्ट मत लगाइएगा। अगर ऐसा कुछ क्वेश्चन अपीयर हो तो आराम से मेरे हिसाब से बारह तेरह रिवोल्ट्स हो जाते हैं सबके बारे में। अगर आप छः से आठ लाइन लिख पा रहे हैं मोर देन इनफ है। आपको पता है कि आपके पास लिखने के लिए हार्डली साढ़े तीन से चार पेज ही होता है, कभी कभी पाँच पेज हो जाता है, लेकिन ठीक है, मतलब चार पेज स्टैंडर्ड मान मान के चल चलते हैं। तो फोर पेजेस होते हैं आपके पास, तो इतना कर लेंगे तो उतने में पेज भर जाएगा, उससे ज़्यादा आप, आपके पास टाइम भी नहीं होता है, तो उससे ज़्यादा लिखने लगेंगे तो ऑब्वियस है कि आगे कोई ना क्वेश्चन, कोई ना कोई क्वेश्चन छूटेगा ही। और देख रहे हैं रिवोल्ट में भी क्वेश्चन लगातार आ ही हैं इधर, खास करके रिसेंट टाइम में अगर एक साठ बासठ को छोड़ दिया जाए और एक सिक्सटी फिफ्थ को छोड़ दिया जाए जो कि डेथ मूवमेंट था, तो लगातार सिक्सटी सिक्स में, सिक्सटी फोर्थ में, सिक्सटी थर्ड में, छप्पन उनसठ में, फिफ्टी थ्री फिफ्टी फाइव में, फोर्टी एट फिफ्टी टू में क्वेश्चंस आ ही हैं। तो इसमें भी अब तक सब मिला के पिछले सत्रह साल में तेरह क्वेश्चन तो आ चुके हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक ये भी है। और यहाँ इस ये दोनों दोनों कर लीजिए तो आपका एक क्वेश्चन और प्रिपेयर हो जाएगा मेरे हिसाब से। तो यहाँ तक आपका दो क्वेश्चन प्रिपेयर हो गया है ना। अब बात करते हैं फ्रीडम मूवमेंट की। फ्रीडम मूवमेंट है ना, फ्रीडम मूवमेंट देखिए बहुत ज़्यादा टॉपिक्स हैं और यही सब टॉपिक खास करके जो शुरू के जो जो टॉप के पांच टॉपिक्स हैं, नंबर चार को छोड़ के वन टू थ्री और फाइव देखना है ना कैसे बार बार, खास नहीं खास करके वन टू और फाइव सात बार चंपारण सत्याग्रह से, एट्टीन फिफ्टी सेवन रिवोल्ट से सात बार, और फिर क्विट इंडिया मूवमेंट या जो या फिर जयप्रकाश नारायण आज़ाद दस्ता, इससे छः क्वेश्चंस है ना। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट मेरे हिसाब से है टॉपिक ये पूरे फ्रीडम मूवमेंट में। बाकी आप देख पा रहे हैं कि किसान मूवमेंट से दो बार क्वेश्चन आया है सिक्सटी फिफ्थ में और फोर्टी फर्स्ट में। ये एक अलग सा क्वेश्चन था, सिक्सटी फोर्थ में आया था, rise of nationalism in India. तो ये भी भले ही पहली बार आया था लेकिन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था और मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बन जाता है, तो इसको आप कर लीजिएगा। लेकिन मेरे हिसाब से इस बार जो सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है इस टॉपिक में कौन से क्वेश्चन के आने की, 1857 बाबू वीर कुंवर सिंह रिवोल्ट। क्योंकि आप देख रहे हैं ना कि आ, जैसे 53, 55 और 56, 59 ये दोनों साथ तो लगातार पूछा गया था।
और लेकिन उसके बाद ये हर अल्टरनेट ईयर पे पूछा गया, सिक्सटी थर्ड में, सिक्सटी फिफ्थ में, तो बहुत ज़्यादा चांस है कि सिक्सटी सेवन्थ में आएगा। चंपारण सत्याग्रह भी देखना है कि सिक्सटी थर्ड में था, सिक्सटी फोर्थ में भी था, सिक्सटी फिफ्थ में बीच में नहीं था, फिर सिक्सटी सिक्स में आ गया। तो ये ये भी चांस है कि फिर से डाल दें सिक्सटी सेवन्थ में, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। यहाँ पे आपने ये देख सकते हैं कि ये दो अलग रंग का किया हुआ है मैंने। ये इसलिए है कि जो थर्टी नाइन्थ और फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी नाइन का जो चंपारण सत्याग्रह का जो क्वेश्चन था वो एक्चुअली इससे इंडिया में किसानों के मूवमेंट से, पीजेंट मूवमेंट से लिंक करके था, तो वो थोड़ा नेचर अलग था, तो उसको मैंने डिनोट करने के लिए रंग अलग कर दिया है। तो सबसे पहले इसमें प्राथमिकता दीजिएगा 1857 के रिवोल्ट को, बहुत अच्छे से करना है इस टॉपिक को। बिहार की किसी भी हिस्ट्री बुक्स में बिहार मतलब सॉरी 1857 रिवोल्ट के साथ साथ बाबू वीर कुंवर सिंह, तो 1857 तो काफ़ी अच्छे से आपका स्पेक्ट्रम से हो जाएगा, उसमें इनफ इन्फॉर्मेशन दिया, लेकिन उसका जो बिहार का कॉन्टेक्स्ट है ना वो स्पेक्ट्रम उतना नहीं है। तो बिहार की कोई भी बुक में काफ़ी ज़्यादा दिया हुआ है, वो जो डगलस या फिर आयरकूट ये सब की जो लड़ाइयाँ हुई थी बहुत ज़्यादा, उसमें इंग्लिश ऑफिसर्स के नाम लिखने हैं आपको, कहाँ कहाँ पे क्या क्या हुआ था, देवघर में क्या हुआ था या फिर दानापुर में क्या हुआ था और कहाँ कहाँ बिहार में 1857 के रिवोल्ट का असर पड़ा था। तो ये आपको बिहार के, के कॉन्टेक्स्ट में बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। तो इसको प्लीज़ जो भी आपका सोर्स है, कोई बुक है, इंटरनेट है, यूट्यूब के जो भी, ऐसे इस पर भी मैं बनाऊंगा वीडियो। जैसे मैंने बताया कि मैं पहला वीडियो इसके बाद इसके mauryaart पे डालूंगा, इसको मेरा सेकंड वीडियो इस पे होगा, क्योंकि ये सब मुझे लग रहा है कि इस बार मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस हैं, तो सेकंड वीडियो में इस पर होगा। इसमें और ये मैं दोनों मैं ये चाहूँगा कि बिल्कुल हॉलिस्टिक कवरेज हो, बहुत ज़्यादा एकदम कि कुछ भी ना छूटे। तो मैं भी इन दोनों टॉपिक से वीडियो डालूंगा, तो उससे आप देख सकते हैं। इस हफ्ते के अंत तक वीडियो आ जाएगा। तो सबसे ज़्यादा इसमें स्वामी सहजानंद पे फोकस करना है, सॉरी बाबू वीर कुंवर सिंह पे फोकस करना है। उसके बाद चंपारण सत्याग्रह भी फिर से कर ही लीजिएगा, बहुत आसान भी है और इसमें भी इसमें भी रिलेवेंस लिखेगा, इसमें भी रिलेवेंस लिखेगा। इसमें तो अभी बहुत बड़ी न्यूज़ भी थी कि तेईस ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को इंडिया के माननीय जो होम मिनिस्टर हैं श्री अमित शाह जी आरा आए थे, वही बाबू वीर कुंवर सिंह का कुछ उसमें फंक्शन था, उसी में आए थे वो। और उसी दिन इंडिया ने एक Guinness book of world record बनाया था, एक साथ सबसे ज़्यादा झंडा फहराने का, इंडियन तिरंगा झंडा फहराने का।
तो ऐसी चीज़ आपको सर्च करके डालनी है कि क्या रिलेवेंस है। और खैर चंपारण सत्याग्रह के तो बहुत सारे डायमेंशंस हैं जो आप यूज कर सकते हैं, मतलब जो हाँ कि अभी के टाइम में क्या कॉन्टेक्स्ट है, अभी अभी भी चंपारण सत्याग्रह की क्या मतलब प्रासंगिकता है, ये सब बातें। तो मैं करूँगा कोशिश कि इस पर भी डालूँ, लेकिन ये मेरा उतनी प्रायोरिटी नहीं, अभी मैं इस पर तो मैं पक्का बनाऊँगा वीडियो। क्विट इंडिया मूवमेंट भी I don't think कि दोबारा पूछेंगे, सिक्सटी सिक्स में आ चुका है, तो इस पर उतना फोकस मत कीजिएगा, टाइम हो तभी कीजिएगा। उसके बाद आप देख रहे हैं कुछ टॉपिक्स हैं, जैसे ये सब कोचिंग वाले बोलते हैं करने के लिए कि कर लीजिए, लेकिन ये सब टॉपिक्स आप देख रहे हैं फिफ्टी थ्री फिफ्टी फिफ्थ के बाद इन लोगों ने पूछना बंद कर दिया है, ठीक ना। जैसे इंडिविजुअल सत्याग्रह या फिर सिविल मतलब ये तो एक एक बार ही आया है और बहुत पहले आया है, तो I don't think कि फिर से कुछ, और BPSC ज़्यादा कुछ एक्सपेरिमेंट करना चाहती नहीं है किसी भी चीज़ से, खास करके सिक्सटी सेवन तक तो नहीं करेगी मेरे हिसाब से। तो ये सब मत कीजिएगा, इस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट मत कीजिए। मेरे हिसाब से आपको अगर क्विट इंडिया मूवमेंट कर लेंगे और ये एटीन फिफ्टी सेवन का रिवोल्ट करेंगे और चंपारण सत्याग्रह कर लेंगे तो आपका काम हो जाएगा। उसके बाद अगर आपका समय बचा हो तो ये कर सकते हैं, लेकिन ये दो बार ही क्वेश्चन आया, लेकिन चूंकि बहुत साल के बाद फोर्टी फर्स्ट के बाद सिक्सटी फिफ्थ में क्वेश्चन अपीयर हुआ था स्वामी सहजानंद का, तो माइट भी इसका एक नया ट्रेंड शुरू हो कि सिक्सटी सेवन्थ में फिर से पूछ दें। लेकिन हाँ, इसमें चार टॉपिक्स काफ़ी हैं, है ना। क्या मैंने बोल दिया, जैसे फिर से एक बार रिकॉल कर दो कि Art and Culture में दो टॉपिक हो गया, पटना कलम भी छोड़ दीजिए, बहुत कम चांस है कि पूछेंगे, है ना। ट्राइबल रिवोल्ट्स में दो टॉपिक, संथाल मुंडा दोनों कर लीजिएगा। और ये फ्रीडम मूवमेंट में चार टॉपिक, चार दो छः दो आठ, अभी आठ आठ ही हुए हैं, बहुत ज़्यादा तो है नहीं, है ना। और मेरे हिसाब से अगर अगर आपकी किस्मत अच्छी रही या फिर सब कुछ जैसा आप सोच रहे वैसा हुआ तो इस आठ में ही आपके तीन क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, मेरे हिसाब से हो जाने चाहिए। अगर नहीं भी हो, जैसे कि मान लीजिए इस बार चूँकि सिक्सटी सिक्स में ट्राइबल रिवोल्ट क्वेश्चन दो आ चुके हैं तो माइट इस बार ना आए, तो चलिए यहाँ तक अगर ये आठ करने के बाद कम से कम दो क्वेश्चन सॉल्व आपके हो ही जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। ये देखिए पूरे टोटल से छब्बीस बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, छब्बीस क्वेश्चन, सॉरी छब्बीस बार छब्बीस क्वेश्चन। पर्सनालिटीज़ की बात करते हैं। ये ऐसा एरिया जैसे कि हम पर्सनालिटी सबसे बात करें जवाहरलाल नेहरू की, ये पहली बार क्वेश्चन अपीयर हुआ है फिफ्टी सिक्स फिफ्टी नाइन्थ में। उसके बाद ऑलमोस्ट बस दो साल को छोड़ के चार बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है और सिक्सटी सिक्स में भी था, सिक्सटी फिफ्थ में नहीं था, सिक्सटी फोर्थ में था, सिक्सटी थर्ड में नहीं था। तो इस हिसाब से शायद इस बार जवाहरलाल नेहरू पे क्वेश्चन ना हो इस बार, क्योंकि वही दिख रहा है कि अल्टरनेट ईयर्स पे पूछ रहे हैं क्वेश्चंस, है ना। और इनके क्वेश्चन जब भी होते हैं तो कौन कौन से हेडिंग के अंदर होते हैं वो भी मैंने आपको लिख दिया है। जैसे कि सिक्सटी सिक्स में इनका और सिक्सटी फोर्थ में जो लगातार दो क्वेश्चन दोनों बार सेकुलरिज्म एंड कम्युनलिज्म से जोड़ के पूछा है। उससे पहले साठ बासठ में इनकी फॉरेन पॉलिसी क्या थी, उससे उससे पहले छप्पन उनसठ में कि ये इनको मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया क्यों बोला जाता है। तो इसको तो मेरे हिसाब से फ़िलहाल छोड़ दीजिएगा, बहुत कम चांस है कि सिक्सटी सेवन में आएगा, क्योंकि कभी भी नेहरू रिपीट नहीं हुए हैं। एक बार छप्पन उनसठ में हुए थे, साठ बासठ में थे, लेकिन कम चांस है। और करने के तो फिर से, और ये सब वैसे ये सब काफ़ी आसान टॉ आसान टॉपिक हैं और अभी आपके पास टाइम भी है तो करना हो तो कर सकते हैं। लेकिन मैं बस अपने जो चांसेस बोल रहा हूँ वो वो बस इस बात पे फोकस करवा रहा हूँ कि आपको जो टॉप टेन कौन से टॉपिक्स को प्रिपेयर करना है। तो अभी मैंने आठ बता ये आठ बता दिए हैं, है ना। इसको मैं उतनी प्रायोरिटी में नहीं रख रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आपको नहीं करना, कि मन है तो कर सकते हैं। मैं बस अपनी प्रायोरिटी के हिसाब से बता रहा हूँ कि कौन से सबसे ज़्यादा मोस्ट प्रोबेबल टॉपिक्स हैं जो मैंने अब तक आठ बताए हैं, जो मैंने ऊपर काउंट करवाए। महात्मा गांधी को मेरे हिसाब से आपको ज़्यादा तो मतलब अनलेस अनटिल आपके पास महात्मा गांधी के विचारों के बारे में, उनकी पर्सनालिटी के बारे में, उनके व्यक्तित्व के बारे में, उनके डिफरेंट टॉपिक्स पे सोच के बारे में अगर बहुत अच्छी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं हो तो आपको इनका क्वेश्चन टच नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से। क्योंकि देख रहे हैं तो गांधी जी पर जब भी लोगों ने क्वेश्चन पूछा हमेशा मतलब थीम सेंटर एरिया, मतलब सेंटर थीम तो गांधी जी ही रहे हैं, लेकिन हर बार चेंज किया। सिक्सटी सिक्स में इनको सत्याग्रह के प्रति इनके क्या विचार थे ये पूछ दिया था। सिक्सटी फिफ्थ में इनका कास्ट और रिलीजन अनटचेबिलिटी के बारे में क्या बोला था यह पूछ दिया था। सिक्सटी थर्ड में इनका इनके सोशल एंड कल्चरल थॉट क्या थी ये पूछ दिया था। फोर्टी सिक्स में इनका नेशनल मूवमेंट में क्या योगदान था पूछ दिया था। फोर्टी फर्स्ट में फिर से ये था कास्ट और फोर्टी में स्वदेशी था, है ना। और एक बार साठ बासठ में एक बहुत लंबा सा स्टेटमेंट था, वो इसलिए मैंने लिख दिया मिसलेनियस, वो पूछ दिया था। तो भले ही सेंटर्ड थीम हमेशा गांधी जी ही रहे हों, लेकिन गांधी जी पे अगर बीपीएससी सवाल पूछती है ना तो वो उसका जो पेरिफेरियल थीम है वो हमेशा चेंज करती रहती है। माइट भी इस बार उनका गांव के बारे में क्या कहना था वो पूछ दें, या फिर मतलब जो भी उनके मतलब गांधी अपने आप में एक ऐसी चीज़ है कि आप उनको कितना ही पढ़ेंगे कभी ख़त्म नहीं होंगे वो, उनके विचार, उनके मतलब Gandhi is just too big to read वाली बात है, है ना। तो मेरे हिसाब से हर बार कुछ नया लेके आएंगे ही।
और आप कितना कवर करेंगे? अगर आपको अगर आपको गांधी जी को अच्छे से कवर अगर कवर करना है तो इनके सारे डायमेंशंस कवर करने होंगे, जो कि मेरे हिसाब से अपना आप में बहुत ज़्यादा हेक्टिक टास्क है। और जब आपको और अच्छे से तीन क्वेश्चन बन ही रहा है कम पढ़ने पे तो इतना करने की ज़रूरत नहीं है। तो मेरे हिसाब से फ़िलहाल गांधी जी को मत कीजिएगा, ठीक ना। रविन्द्रनाथ टैगोर की बात करते हैं। अब देख रहे हैं कि दो साल ऐसा था, fifty six and fifty ninth और सिक्सटी एंड सिक्सटी सेकेंड, ये दो एग्जाम थे लगातार दो साल रविन्द्रनाथ टैगोर जी से संबंधित प्रश्न क्वेश्चन पेपर में अपीयर हुए थे। एक तो और इनका क्या क्या मेन टॉपिक है, इनका बंगाल लिटरेचर एंड म्यूजिक में कंट्रीब्यूशन, या फिर इनका जो नेशनलिज्म एंड नेशनल मूवमेंट के प्रति के प्रति जो थॉट था उसके ऊपर क्वेश्चन, या फिर इनका सोशल एंड कल्चरल थॉट। तो मेरे हिसाब से आप ये दोनों टॉपिक कर सकते हैं ना, टॉपिक वन और टॉपिक टू कर सकते हैं, क्योंकि एक तो बहुत साल से रविन्द्रनाथ टैगोर के बारे में कुछ पूछा नहीं गया है, और ये अब बहुत मतलब एक तरह से इम्पोर्टेंट टॉपिक है, काफ़ी आसानी से हो भी जाएगा। नेट पे बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। मैं तो बोलूँगा नेशनल टॉपिक के लिए ना कि अमेजोन पे एक बुक है नेशनलिज्म करके, बहुत पतली बुक है, एक सौ दस पेज पेज की बुक है मेरे हिसाब से, और मात्र अभी सिक्सटी फाइव रुपीज़ की मिल रही है। एक दिन में पढ़ सकते हैं, अभी हो सके तो खरीद के पढ़ लीजिए। बहुत सारे लोग रिकमेंड करते हैं पर्सनालिटी के लिए एक बुक जो आती है स्पेक्ट्रम की, लेकिन मैं वो रिकमेंड नहीं करूँगा। आप बेहतर है कि आप इंटरनेट पे डिपेंडेंट रहिए, या फिर जैसे मैंने ये जो बुक बताया नेशनलिज्म करके उनका बुक है वो पढ़ लीजिए, काफ़ी ज़्यादा अच्छी बुक है। तो अब रविन्द्रनाथ टैगोर का टॉपिक नंबर वन एंड टू कर सकते हैं जो यहाँ पर लिखा हुआ है, बाकी तो आप लोग ट्रेंड खुद एनालाइज कर ही लेंगे, है ना। यह लिखा हुआ, हाँ थर्टी नाइन BPSC में एक थोड़ा ऐसा क्वेश्चन है कि contribution of Rabindranath Tagore and how it was different from Congress, ऐसा sorry contribution of Rabindranath Tagore in national movement था, तो उस बुक की सहायता से ये हो जाएगा, तो प्लीज़ उस बुक को पढ़ लीजिएगा। मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है ये पॉइंट। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए ऑल पर्सनालिटीज़ की बात करते हैं। यही तो ये तो हमने कवर कर लिया है, उसी को मैं दोबारा वही सेम चीज़ें हैं ऑलमोस्ट। जवाहरलाल नेहरू और महात्मा गांधी से बहुत सारे क्वेश्चन दिखे हैं, लेकिन चूँकि सिक्सटी सिक्स में दोनों से पूछा जा चुका है तो कम ही चांस है आएगा। और गांधी जी पे आने के चांसेस है, लेकिन पता नहीं फिर से वो कौन सा नया टॉपिक ले आए और अब गांधी जी पे क्या ही प्रिपेयर करेंगे कि आपका मैच कर जाए, तो अपने आप में थोड़ा ट्रिकी टास्क बन जाता है, है ना। बाकी देख रहे हैं इधर एक सिक्सटी सिक्स में ट्रेंड है कि दो जैसे सिक्सटी सिक्स और सिक्सटी फिफ्थ में हम देख रहे हैं कि एक तो राम मनोहर लोहिया पे क्वेश्चन आया था, सॉरी सुभाष चंद्र बोस पे, और सिक्सटी फिफ्थ में आया था क्वेश्चन जय जयप्रकाश नारायण और राम मनोहर लोहिया पे, ये दोनों एक, एक ही क्वेश्चन का पार्ट था। फिर सिक्सटी फिफ्थ में था राजेंद्र प्रसाद पे। तो आप देख रहे हैं कि पर्सनालिटी के नाम पे इधर पिछले दो तीन साल में कोई नए पर्सनालिटी या फिर कोई नए महापुरुष पे सवाल आ रहे हैं, तो बहुत चांस है कि सिक्स सिक्सटी सेवन्थ में भी ये लोग कोई नया महापुरुष ढूंढ लेंगे, कोई कोई नई पर्सनालिटी ढूंढ लेंगे, तो उसी के हिसाब से आपको करना है। और चूँकि बेसिकली ये सब शॉर्ट नोट्स ही था, तो अगर आपको पता हो तो आप लिख लीजिएगा, अदरवाइज़ इसका मतलब ये नहीं कि आप सब कुछ करने बैठ जाएगा, जि, जितने भी पर्सनालिटीज़ हैं बहुत लंबा टास्क बन जाएगा, फिर वो ज़्यादा आपसे हो भी नहीं पाएगा। तो चांसेस है कि फिर से कुछ नया पूछ नहीं ये, ये लोग। अभी देखिए रिसेंट टाइम में जो पूछा गया यहाँ पे लिखा हुआ आप लोग देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। हाँ, वेस्टर्न एजुकेशन एंड मिसलेनियस, इसमें देखिए सबसे पहले मैं ये बता दूं कि इसमें कौन कौन सा नहीं पढ़िएगा, ठीक ना। नंबर तीन से लेके नंबर तीन, ये सब पहले पूछा गया, जैसे नंबर तीन और नंबर चार फोर्टी सिक्स में पूछा गया था, दोबारा कभी नहीं पूछा गया, तो I don't think इस पर आपको एफर्ट लगाने की ज़रूरत है। फिर ये सब मिसलेनियस टॉपिक है, हर साल कुछ नया, जैसे कि एक बार फोर्टी फिफ्थ में पूछा था कि social and economic changes during British period in Bihar, ये सब दोबारा क्वेश्चन नहीं आएंगे। ये फोर्टी सेकेंड में अपने आप में मुझे काफ़ी फनी क्वेश्चन लगा कि बिहार में तांत्रिक शिक्षा का विकास, पता नहीं क्या था ये, जिन लोगों ने सर एग्जाम दिया होगा क्या पता किसी ने इस आंसर को टच भी किया होगा कि नहीं किया होगा। हाँ, सिक्सटी फोर्थ में बिहार में लेबर मूवमेंट का क्वेश्चन था। देखिए फिर से मैंने पहले ही बोला कि ऐसे क्वेश्चन से बचिए जिसके बारे में आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन शायद ना मिले और शायद नहीं होगी, आप एग्जाम में प्रिपेयर करके नहीं जा सकते हैं इतना ज़्यादा, कितना कुछ पढ़ के जाइएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो कुछ अलग लिखने के चक्कर में बहुत कुछ नॉर्मल लिख के मत आ जाइएगा, वो अपने आप में फिर एक तरह से बैकफायर कर जाएगा। तो ऐसे ऐसे टॉपिक से बचिएगा जिसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, हम हम तो पढ़ते भी नहीं हैं। फिर वही था सिक्सटी फोर्थ में eighty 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 one census और कुछ वो था कि जाति और धर्म से क्या लेना देना था, ये भी वैसा टॉपिक कि कोई तो ऐसा नहीं कि पहले से पढ़ गया होगा। एक एक और था सिक्सटी फोर्थ में overseas immigration and indenture system, Bihar से रिलेटेड था उसमें कुछ, ये भी मतलब कौन ही ऐसे ऐसे टॉपिक्स पढ़ के जाता और किसी के पास ऐसे टॉपिक्स के ऊपर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होती भी नहीं है। तो कुछ अलग लिखने के चक्कर में ये सब टॉपिक्स को टच मत कीजिएगा। आपको छः क्वेश्चन है और छः में तीन तो करने लायक होते ही हैं, ऑलरेडी ऊपर तीन हो चुके हैं, है ना। अगर नहीं भी है तो तीसरा क्वेश्चन मेरे हिसाब से अब ये बहुत रहने का चांस है, western education during British period. Sixty fifth में था, सिक्सटी थर्ड में था, साठ बासठ में था। टेक्निकल एजुकेशन भी था, लेकिन ये फोर्टी सेवन के बाद नहीं है, तो ये नहीं की जाए, क्योंकि ये जब भी पूछा ना टेक्निकल एजुकेशन, देखिए मैंने लिख रखा है टेक्निकल एजुकेशन का थीम यही होता है कि आपके स्टडी पीरियड के दौरान मतलब बिहार में टेक्निकल एजुकेशन कैसे विकास हुआ है।
वेस्टर्न एजुकेशन में देखिए जो तीन साल क्वेश्चन पूछा, तीनों अलग अलग टाइम लाइन का है। पहला बार अठारह सौ तेरह से उन्नीस सौ सैंतालीस, दूसरी बार एट्टीन फिफ्टी एट से नाइनटीन फोर्टीन, तीसरी बार एट्टीन फिफ्टी सेवन से नाइनटीन फोर्टी सेवन। तो एक तरह से आपको एट्टीन थर्टीन से नाइनटीन फोर्टी सेवन तक बिहार में वेस्टर्न एजुकेशन का डेवलपमेंट काफ़ी अच्छे से कर लेना है। इसमें भी आपको इंटरनेट बहुत हेल्प करेगा। मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन इस बार आना चाहिए। तो जैसे ऊपर मैं आठ टॉपिक बताए थे, नौवां टॉपिक मेरे हिसाब से रविन्द्रनाथ टैगोर होगा और दसवां topic western education in Bihar. ये दस टॉपिक सबसे ऊपर रखिए और इसमें से मैं नोट्स दूंगा आपको मौर्य के, दूसरा नोट्स होगा आ, क्या बोलते हैं, हाँ 1857 रिवोल्ट के बाद तीसरा जो मैं नोट्स बनाऊंगा ये वेस्टर्न एजुकेशन का नोट्स दूंगा। ये तीनों मैं सबसे पहले अपलोड करूंगा, उसके बाद जो होगा मैं बताऊंगा। तो लेकिन ये ये दस टॉपिक तो सबसे अच्छे से कर लीजिए, बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपको हो जाएगा और बहुत चांस है कि आराम से तीन क्वेश्चन कर लेंगे और इसे और तीन ही करना ही है, है ना। तो इतना कर लीजिए, बाकी ये सब ट्रेंड आप लोग देख लीजिएगा वीडियो पॉज करके। और क्या क्या अदर ऑब्जर्वेशन है तो वही कि एक तो ऑलरेडी मैंने बोला कि ऑलरेडी पंद्रह बीस टॉपिक्स ही होते हैं, उसमें भी मैंने आपको दस टॉपिक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है बता दिए हैं, है ना। तो वो कर लीजिए। मतलब वही ना कि पहले जो टॉपिक ऑलरेडी सिलेक्टेड है उससे भी टॉपिक को चूज कीजिए। दूसरा मैंने बताया कि एक टॉपिक में जितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपके नोट्स में हो सके उसको डालिए, क्योंकि ये इतना छो, छोटा टॉपिक है कि इसमें बच्चे बहुत ज़्यादा प्रिपेयर करते हैं, बहुत अच्छे से करते हैं प्रिपेयर, तो आपके पास वो एज होना चाहिए। तीसरा वही, ये बात मैं पहले ही बता चुका हूँ कि किसी भी चीज़ का भी कुछ करंट न्यूज़ चल रहा है उसको सर्च कीजिए, बहुत ज़्यादा आपको न्यूज़ मिलेगा, किसी भी टॉपिक में न्यूज़ मिलेगा। मैंने पिछले वीडियो में पटना कलम पेंटिंग का बताया था, आज के वीडियो में 1857 रिवोल्ट से संबंधित एक न्यूज़ बताया। तो गूगल सर्च कीजिए, इंटरनेट में न्यूज़ मिलेगा, वो पक्का है, डालिए, आपको आंसर को स्टैंड आउट करवाएगा। चौथा ये मैं मैंने बता दिया है कि जो भी ट्राइबल रिवोल्ट उस पर छोटे छोटे छः से आठ लाइन्स के नोट्स बना लीजिए। पांचवा ये भी मैंने पहले कवर कर लिया कि महात्मा गांधी तो हमेशा सेंट्रल थीम होते हैं, लेकिन उनसे जुड़े हुए पेरिफेरल थीम चेंज हो जाता है, तो उस काफ़ी ट्रिकी एरिया बन जाता है, टच मत कीजिए। अनलेस सेंटर को काफ़ी अच्छे से ना आता हो। छठा, हम्म, कोई भी अगर नॉर्मल सा क्वेश्चन हो तो उसमें बिहार से रिलेटेड जितने भी एस्पेक्ट्स हैं उसको डालने की, की कोशिश कीजिए। बिहार से रिलेटेड जितनी इन्फॉर्मेशन होगी आप डालेंगे आपको फ़ायदा होगा। छठा मैंने पहले बता दिया कि ऐसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने से बचिए, दलित मूवमेंट और लेबर मूवमेंट इन बिहार और eighteen eighty eighteen eighty one census में क्या हुआ था, इंडेंचर्ड लेबर, ये सब क्वेश्चन अटेम्प्ट करने से बचिए।
और सातवां वही, अगर अभी जैसे ये, ये तो मैं थर्टी नाइन से लेके सिक्सटी सिक्स तक बताया, लेकिन जो रिसेंट ट्रेंड साठ वाट से लेके सिक्सटी सिक्स वो ज़्यादा मैटर करते हैं। तो ये इन सारे ट्रेंड पे ज़्यादा ध्यान दीजिए और मेरे हिसाब से ज़्यादा क्वेश्चंस रिसेंट ट्रेंड के हिसाब से ही होगा। और वही मैंने बता दिया कि वही टॉप दस टॉपिक बन रहे हैं। करना आपको और भी, लेकिन इस दस को बहुत अच्छे से करना। उसमें तो सबसे टॉप प्रायोरिटी मौर्य काल फिर से बताता हूँ, सॉरी mauryaart, दूसरा एटीन फिफ्टी सेवन, तीसरा western education, fourth Rabindranath Tagore. ये चार आपको टॉप पे रखने हैं, ठीक ना, हो जाएगा फिर इसमें से। बस इतना ही था। बाकी आगे भी मैं और जैसे कि जीएस पेपर टू के सेक्शन बी में या फिर सॉरी जीएस पेपर वन के सेक्शन बी में या फिर जीएस पेपर टू के सेक्शन ए बी सी में और कौन कौन से टॉपिक्स कवर करने हैं मैं वीडियो डाल दूंगा, बना के अपलोड कर दूंगा। और उसके बाद जो जो मेन मेन टॉपिक्स हैं उसमें मैं नोट्स अपलोड कर दूंगा। तो आगे और भी वीडियोज़ आते रहेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए। Thank you.